हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो मैं Dr Anuj Goswami आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, मलद्वार के अंदर जितनी बीमारियां होती हैं या इससे जुड़े जितने भी लक्षण होते हैं उन सबको समय समय पे हम आपके सामने लेके आते रहते हैं। और हमारी कोशिश ये होती है फ्रेंड्स कि मलद्वार के जितने भी रोग हैं उन सब का समाज के अंदर जितनी भी भ्रांतियां घुसी हुई हैं उनको लेके वो सब की सब पूर्ण रूप से ठीक हो सके। और kshar Sutra को लेके आयुर्वेदिक ट्रेडिशनल थेरेपी जिसको हम kshar Sutra बोलते हैं उसको लेके भी जितनी भ्रांतियां समाज के अंदर हैं वो पूर्ण रूप से खत्म हो सके। तो फ्रेंड्स, आज जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि बहुत से पेशेंट्स बहुत से पेशेंट मेरे को कमेंट करते हैं कि सर मेरे को फिशर पड़ा हुआ है, सर मेरे को कितना टाइम लगेगा, सर मेरे को फिशर पड़ा हुआ है तीन महीने पुराना, तीन साल पुराना, सर इसके अंदर टाइम कितना लगेगा। फिशर के अंदर भी हर पेशेंट की कैटेगरी अलग होती है कि kshar Sutra से समय कितना लगेगा। चलिए फ्रेंड्स, आज इसी टॉपिक को लेकर बात करने वाले हैं कि मल द्वार के पुराने घाव में अगर आपका kshar Sutra होना है तो आपको कितना समय लमसम लग सकता है। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं अपनी वीडियो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको केवल chronic fissure पड़ा हुआ है, डॉक्टर ने प्रॉपर डायग्नोस आपका कर दिया कि आपको मलद्वार का पुराना घाव है, तो उसके अंदर 30 से 40 दिन के अंदर आप 101% रिकवर कर लोगे। जो थोड़ा बहुत घाव लास्ट का रहता है वो 15 से 20 दिन या एक महीने के अंदर अंदर रिकवर कर लेता है। तो कंप्लीट रिकवर होने में एक तरह से आपको दो महीने लगते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन अगर आपको मलद्वार के साथ sentinel tag, multiple sentinel tag होते हैं, कभी-कभी किसी को एंटीरियर पोर्शन के ऊपर नीचे भी होता है, ऊपर भी होता है, जिनको हम लेजर से या आरएफ से निकाल देते हैं, तो ऐसे पेशेंट को 30 से 40 दिन में kshar Sutra खत्म हो जाता है, लेकिन उसके जो घाव भरते हैं वो स्लोली स्लोली भरते हैं, उनको ढाई महीने तक लग सकता है। तो लमसम 80 डेज के अंदर वो पेशेंट कंप्लीट रिकवर हो जाता है। अब 80 डेज का मतलब ये नहीं है कि वो अपनी ड्यूटी वगैरह ज्वाइन नहीं कर सकता। ड्यूटी तो वो अपना जिस दिन आपका kshar Sutra होता है पाँच से सात दिन का रेस्ट करने के बाद eighth of day duty join कर सकता है अंडर ट्रीटमेंट रहते हुए भी। लेकिन जो कंप्लीट रिकवरी होती है कि भाई बिल्कुल सब कुछ सारा घाव मेरा क्लियर हो जाए, तो उसके अंदर लमसम 80 डेज लग जाते हैं अगर आपको मल्टीपल सेंटिनल टैग्स के साथ फिशर पड़ा हुआ है। और अगर आपको ऐसा घाव पड़ा हुआ है जिसके अंदर से लगातार पस का डिस्चार्ज या मवाद जैसा या कोई भी बदबूदार पानी निकलता है, तो ऐसे फिशर को हम फिस्टुला की कैटेगरी में मानते हैं। और ऐसे फिस्टुला जो होते हैं वो लमसम 60 डेज तो kshar Sutra के लेते हैं, लमसम 60 डेज 70 डेज लेते हैं। मतलब आपका एक तरह से मान के चलो कि आठ थ्रेड कम से कम, आठ थ्रेड kshar Sutra के कम से कम उसको जाएंगे। उसके बाद जो उसका घाव बचेगा वो लमसम 20 से 25 दिन लेगा। तो इसका मतलब आपको ढाई से तीन महीने का टाइम इसके अंदर लग सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज जो हमने बात की है वो ये की है कि मलद्वार के पुराने घाव में कितना कितना समय कैटेगरी वाइज लग सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज तो हमारी वीडियो में इतना ही है। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, किसी भी तरह की आपकी क्वेरी हो तो। जय हिंद, जय भारत।